Two flask one and two shown below are connected by a valve of negligible volume. When the valve is opened, the final pressure of the system in bar is, ठीक है, x into ten to the power minus two. Okay guys, the value of x is, अब इसमें x पूछा है। देखिए गाइस, आपको बहुत बार इस टाइप के क्वेश्चन सोल्व करते होंगे आप। इन सभी क्वेश्चंस में आपको एक चीज देखनी है, जैसे ही ये वॉल्व एक बनती है, निकलती है, ठीक है। अब इसमें क्या है, गैसेस, इसमें कुछ टेम्परेचर पे जो गैस है, इसमें कुछ मोल्स हैं गैस के N2 के, ये मिक्स होते हैं। लेकिन इसमें सब में जो पर्टिकुलर गैस के लिए जो वॉल्यूम है वो इंक्रीज हो जाता है। पहले लेट जस्ट सपोज इस पर्टिकुलर जो फ्लास्क में गैस थी उसका वो वन लीटर में थी, अब वो थ्री लीटर्स में हो गई। कैसे? One litre plus two litre and same goes for this gas also. लेकिन साथ ही साथ इसमें एक चीज और होती है कि जो टेम्परेचर है, जैसे इसमें 300 केल्विन था और इसमें 60 केल्विन था, ठीक है। अब वो किस तरह से हो जाएगा कि जो एक्स है will be between 60 kelvin और 300 केल्विन, कुछ इस तरह से जो आपका जो टेम्परेचर है, सॉरी not x T, जो फाइनल टेम्परेचर है वो कुछ इस तरह से होगा जिसमें 60 केल्विन और 300 केल्विन के बीच में हो जाएगा, लगभग लगभग कुछ ऐसे ही डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है final temperature. Coming back to our question, जब भी आपके इस टाइप के क्वेश्चन होते हैं तो सबसे पहले आप ये सोचिए कि जो नंबर ऑफ गैस है, मोल्स है, सॉरी, जैसे पहले क्या है इसमें, लेट जस्ट सपोज कि N1 moles थे और इसमें N2 है। अब अगर मैं इनिशियली देखूं तो जो N1 plus N2 जो है इनिशियली N1 moles हो गए या N2 moles हो गए, ठीक है, हमेशा मोल के ऊपर जाइए, वो इक्वल्स टू हो जाएंगे जो नंबर ऑफ मोल्स होंगे टोटल गैस के। समझ रहा मैं कैसे कह रहा हूं, N1 let just suppose कि इतनी कंडीशंस में इनिशियल, N2 initial, अब इसमें क्या हो जाएगा, जो फाइनल हो जाएगा N1 plus N2, या कहूं तो N final. तो अगर नंबर ऑफ मोल्स जितने फाइनल होंगे दोनों गैस के will be I mean total of दोनों गैस के। I hope आप समझ पा रहे हो गाइस मैं क्या कह रहा हूँ। मतलब ये इनिशियल और फाइनल से मेरा मतलब है एट इनिशियल कंडीशंस। भाई जो ये नंबर ऑफ मोल्स है एट 300 केल्विन टेम्परेचर, ये जो N2 moles है at 60 kelvin temperature 2 litre volume, वो क्या हो जाएगा N1 plus N2, मतलब टोटल जो नंबर ऑफ मोल्स हो जाएंगे वो एट फाइनल कंडीशंस, कुछ टेम्परेचर फाइनल हो जाएगा, वॉल्यूम टोटल 3 लीटर हो जाएगा, तो इस तरह की कंडीशन पे जो वॉल्यूम होंगे वो इक्वल हो जाता है, राइट। सो अब इस चीज को क्वेश्चन सोल्व करने के लिए पहले इनिशियल जो कंडीशंस है उनको कैलकुलेट करने की कोशिश कीजिए। अगर आपको अब तक नहीं समझ में आया है तो अभी आगे देखिए, आपको धीरे धीरे समझ में आ जाएगा। सो लेट जस्ट सपोज कि जो नंबर ऑफ मोल्स है आपका जो कंटेनर वन में वो कितना हो जाएगा, मास अपॉन मोलिकुलर मास का फॉर्मूला लगता है, तो N2 गैस है, मास दिया हुआ है, यानी 2.8 डिवाइड बाई नाइट्रोजन का क्या होता है मॉलिक्यूलर मास 14, तो इसका N2 का क्या हो जाएगा 28, तो इट विल बी 0.1 या 1/10, कुछ कैसे भी लिख लीजिए। सिमिलरली जब नंबर ऑफ मोल्स होंगे इनिशियली, ये जो सारी कंडीशंस है वो इनिशियल है, जब तक मैंने अभी तक वॉल्व निकाली नहीं है। So number of moles in flask 2 will be क्या, again mass upon molecular mass, यानी 0.2 अपॉन 28, तो ये जो भी आएगा अपॉन 140, तो ये हो गए N1 प्लस N2। अब क्या होगा, जो फाइनल टेम्परेचर है कि T इस सिस्टम के, मैंने आपको क्या बताया, जो T होगा वो कुछ इस तरह से होगा कि 300 केल्विन के बीच में कम होगा और 60 केल्विन के बाद बड़ा होता है, ठीक है। तो इसका मतलब इस गैस, इस, आ, जो फ्लास्क है, ये कंटेनर है, इसने कुछ हीट लूज करी होगी और ये कुछ हीट गेन करेगा। तो यानी जो एवरेज बीच में, अब देखिए ऐसा है कि जो एवरेज हीट है बैलेंस पूरे कंटेनर का सेम होने के लिए इसने कुछ लूज करी, इसने कुछ गेन करी, यानी जो इसने लूज करी वही इसने गेन करी होगी, ठीक है। सो हम क्या कह सकते हैं कि जो heat lost by container one will be equals to heat accepted by container two, ठीक है। तो अगेन क्या हो जाएगा, एन वन, एन वन मतलब ये सब कुछ इनिशियल चल रहा है गाइस, सी एम, तो जो टेम्परेचर क्या होगा टी तीन सौ, क्या होता है T one minus T two, तो यानी पहले क्या था तीन सौ माइनस फाइनल टी। सिमिलरली क्या हो जाएगा इसमें एन, जो सेकंड फ्लास्क है ये वो क्या हो जाएगा C M T minus sixty, right guys, समझ में आपको। तो इसको क्या हो जाएगा एन, एन आई क्या है इसमें, ये वन बाई टेन, राइट, तीन सौ माइनस टी, अब ये सी एम से सी एम कैंसिल, तो एन टू क्या होगा one upon forty into T minus sixty, समझे। तो इसको जब आप कैलकुलेट करोगे तो टी इज इक्वल्स टू क्या हो गया two eighty four kelvin, right. Okay guys, so temperature आपका आ गया 284 केल्विन। नाउ ये जो सब हम कर रहे थे वो किस लिए कर रहे थे, आपको निकालना क्या था इसमें, वो निकालना था आपको फाइनल प्रेशर। तो फाइनल प्रेशर क्या होगा, देखिए PV equals to N R T होता है। तो लेट जस्ट सपोज पी ये आपका फाइनल है, वी फाइनल हो गया, नंबर ऑफ मोल्स जो फाइनल हो गए, आर और टी टेम्परेचर जो कि आपका फाइनल होगा। तो जो फाइनल टेम्परेचर हुआ वो तो आपका हो गया 284 केल्विन, आर तो कांस्टेंट है, नंबर ऑफ मोल्स फाइनल जो होंगे आपके वो अगेन सेम इनिशियल और फाइनल जो सेम होते हैं आपको बताया था, तो one upon ten upon plus one upon forty, समझ रहे हैं आप, ये आर हो गया। वॉल्यूम फाइनल आपका क्या हो जाएगा, थ्री लीटर्स, समझ में आपको, सो, आ, या थ्री लीटर्स एंड जो पी फाइनल आपको निकालना है, समझ में आ गया आपको। सो सब इन सबको जब आप सोल्व करेंगे तो जो आपका फाइनल आंसर आ जाएगा P will be equals to 84 into ten power minus two, right. So 84 क्या हो जाएगा आपका एक्स, और this is your final answer. I hope guys आपको आ, ये क्वेश्चन समझ में आया होगा।